नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको यह दो कलर का खुब्सूरा सा डोर्मेट बना न बताऊंगी इसका मैंने डोर्मेट बना है और यह देखें मैंने इसमें यलो कलर से 28 फंदे डाल रखें जाए अब यह देखें आप इसमें क्या पर ही डिजाइन से बिना स्टाट करेंगे तो यह पहला फंदा उतार लेंगे धागा आंगे करेंगे और यहां पर हमें एक फंदा बढ़ा लेंगे यह दिखिए एक फंदा बढ़ा लेंगे अब इसमें जब भी फंदे डालेंगे तो चार के सेट में डालेंगे क्योंकि हमें दो पार्ट में इसको डिवाइट करेंगे तो यह देखिए हम पहले यह पूरे फंदे अब हम उल्टी उल्टी उल्टे उल्टे बिनेंगे सारे फंदे बिन लेंगे यहां लास्क तक उल्टे उल्टे इंब यह दिखिए हमने सारे फंदे उल्टे उल्टे। बिल लिये हैंד और दो फंदे हम यहां चोड़ देंगे और यहीं से पलट के सलाई अब हम आजाएंगे में यह सीधी साइड में इस तरसे सारे फंदे अब हमें उल्टे उल्टे बिनना हैं यह सीधी साइड हम पूरी ऐसे ही पूरी उल्टी उल्टी बनाके कम्प्लीट करेंगे यहां तक अब यह देखे हमने सीधी सलाई पूरी उल्टी उल्टी यह लास तक बिनके कम्प्लीट कर लिया यह देखे अब हम सलाई पाटके फिर से उल्टी साइड आई उल्टी साइड में आने पर पहला फंदा हम फिर उतारेंगे धागा आगे करेंगे इस तरह से और एक फंदा हम फिर बढ़ा लेंगे यह दिखे इस तरह से हम एक यह किनारे से इसे फंदा खीचके उठा लेंगे और यह एक फंदा हमने बढ़ा लिया अब यह एक फंदा यह इस तरह से और बाकी फंदे फिर एक खंद हमने बढ़ा लिया और सारे फंदे अब हम फिर उल्टे उल्टे बीन लेंगे यह दिखे सभी फंदों को अब हम लास्ट उल्टा उल्टा बीन की कंप्लीट करेंगे कि अब स्अरे फंदे में में उल्टे उल्टे इना कि अब दोपन फिर से छोड़ेंगे उस बार ने अदूकogen पिर से बीन यही चार पंदे चुड़ रिए और यहां पे दो फंदे बढ़ गए इसे थरसे सार इसे पहले से पहलंसे हो द स्वाइब डी करेंगे और एक फंदा फिर इस तरह से यहां से नीचे से यह देखें साइड से उठा लेंगे तो एक फंदा हम फिर से बढ़ा देंगे और यह देखें और इस फंदे को ऐसे बिलनेंगे और सारे फंदे हम फिर उसी तरह से उल्टा-उल्टा बना के कंप्रेट करेंगे यह देखें कि बनाने है कि दिखें में सारे फंदे उल्टे-उल्टे बिंदी है अब यहां पर तीन फंदे करके बढ़ें अब इसी तरह से अब यह सीधी सलाई करेंगी पूरा उल्टा-उल्टा फिर उल्टी साइड में आएंगे एक फंदा बढ़ाएंगे तो इस तरह से हमें 28 फंदे डाले हैं तो मैं जब 14 फंदे छोड़ दूँगी उसके बाद दिखा सलाई बनाना नहीं यहाँ पे फंदा बढाना और दो दो फंदे यहाँ पे छोड़ने आए इसी तरह से और सीदि सलाई पूरी ऐसे उल्टा उल्टा बना के कम्प्लेट करने हैं अब यह देखे में दो-दो करके यहां पर 12 फंदे छोड़ दियें और 6 फंदे यह बढ़ती हैं एक फंदा और बढ़ा होगी यह देखे एक फंदा पहला फंदा हर बार उतारेंगे तो यह देखे किनारी इस तरह से चेंज असी आँगे बनती हुई जाएगी पहला अधागा का Пएना पहला पहला करने उतारेंज एक नीचे से इसी तरह से रवार उताएंगे यह देखे पागांगे술 हTF बीलनेंगे गार हम इत कि इस सारे पंदी किवड़ें तो अभी यहां पे साथ पंदे अफमारे बढ़ गाए पृष्ञ कर के 28 फंदी का बनाया थे तो हमने 8 अब छूट जाएंगे यह देखें इस तरह से और यह हमारी यह देखें हाफ कली बन के तयार हुई है अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं यह देखिए अब यहां तक हमने बिन लिए अब दो फंदें फिर से छोड़ देंगे तो यहां पर हमरेonne यह दूझारी दो्च। 2014 फंदें हमने छोड़ दिए तो हमारे साथ फंदें बढ़ गये यहीं यहां से अब किया दिखेंगे पूरी सीधी सलाई कंप्रेट क अन में हमने साथ पंदे निए besTa क्छा तो और की लाएंगे तो यह देखिए एक दो तीन चार पांच च्छै अब यह सात्मा फंदा है इसमें यहां पर मैं अपना यह दूसरा कलर लगाऊंगी ब्लू तो यह सात्मा फंदा हम गटा यह दे तरा से उसलिक और यह दोबिक है को अब यह सारे फंदं उल्टा उल्टा है अब विनेंगे यह दिखिए उल्टा उल्टा अब यह फूरे आप हम येलो से नएँ आप हम सब फंदों को बलू से बिललेंगे अल्टा उल्टा तो जो हमने साथ वंदे बढ़ाय तो साथ घढ गाए अब हमारेप confir को टोटल 28 फंदे फिर से जोगए इन सबी फंदों को अब हम यह देखिए इस तरह से लाश्ट तक यहां तक पूरा बिल लेंगे यह देखिए हमने सारे फंदे बिल लिए और इस फंदे पर लूप लग यह इस फंदे को देखिए हम ce Marine के बिल लेंगे और यह फंद़ा इसको फ्रेंगे यह पहले शेश्ट लेंगे इस आएए इस तरह से जらल यहां तक हम ल्टा ल्टा यह बिल लिन www बिल से बिन लिए तो अब यह हमारे जितने फंदे हमने डाले तो सेम उतने ही फंदे हो गए अब हम क्या करेंगे यह दिखे इस तरह से फिर हम उल्टी साइड में आएंगे इसको थोड़ा टाइट कर देंगे तो यहां पर यह जाली पड़ जाए अब यह पहला फंदा फिर उतारें साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा यह हमारे टोटल तेरा फंदे हो जाएंगे दो, दो चार, दो छै, दो आठ, दो दस, दो बारा, तेरा और यह दो फंदे अभी तक हमने यह 14 फंदे छोड़े थे अब उसके आंगे फंदा छोड़ना चूड़ करेंगे तो यह दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे तो यह हमारे 16 फंदे हो जाएंगे यह देखे एक, दो, तीन, चार, पांक, छै, साथ, आठ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, 16 फंदे और यहीं से हम सलाई पलट लेंगे अब सीधी साइड, सीधी साइड पूरी ऐसे इल्टी-उल्टी बना के कंप्लीट करेंगे इस तरह से सभी फंदे अब उइल्टी-उटी अब ये देखे में सीधी सलाई बना लिया, फिर से उल्टी साइड में आगे, पहला फंदा फिर उतारेगे, धागा आँगे और एक फंदा यहां से हम ऐसे बढ़ा लिया, और ये दो और सारे फंदे इस धागे को हम ऐसे साथ में लेते हुए चलेंगे, और अगर नहीं ले के तो यहाँ पर कट मारार के फिर आंगे यूज कर सकते हैं कि इसको रावी तरह से ले लेंगे और शारे फन्दिष ancient कि विद्द हमें उल्टा हम आप्ञें अब हमारे यहाँ घ्रियो ही ऑप एफ ने अमने में बढ़ेंगी कि यहां यहां बुिद conten यहां ने चोड़ें पूरी फिर से हम उल्टी उल्टी कम्प्लेट कर लेंगे अब यह देखे सिधी सलाई पूरी बनगे अब हम फिर से उल्टी साइड है फिर उसी तरह से धागांगे और एक फंदा फिर यहां से बढ़ा लेंगे यह देखे इस तरह से और सभी फंदे अब हम फिर से उल्टा उल यह देखें, दो फंदे छोड़ देगे, और यहां से सलाई पलट लेंगे, और सीधी सलाई पुरी ऐसे उल्टी-उल्टी बना के कम्प्लीर करनी है, अब हम फिर से उल्टी साइड में आगे, फिर उसी तरह से पहला फंदा उतारा, धाग आगे, और एक फंदा हम फिर से बढ बढ़ेंगे, तो हमने यहां से लेके यहां तक 28 फंदे छोड़ना है, 14 तो छूड़ गया थे, और 14 भी ब्लू कलर से छोड़ना है, 14 हमने यलो से छोड़ने के बाद में, और यहां पे हमारे 7 फंदे बढ़ जाएंगे, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से यह बढ़ाना है, यह सारे फंदे अब हम फिर से उसी तरह से बिनेंगे, और हर बार यहां पे एक फंदा बढ़ाना है, और यहां से दो फंदे छोड़ना है, तो यह दिखें, दो फंदे हम छोड़ना है, और यहीं से सलाई पलटके सीधी साइड में आदें, इसी तरह से हम यह यहां पर 12 फंदे छोड़ दिए दो और यहां पर 6 फंदे बढ़ गए अब हमारी यहां पर 28 फंदे छोड़ गए और यहीं से सलाई पलटके अब हम फिर से यह दिखें उल्टी साइड में आ जाएंगे उल्टी साइड में पूरे फंदे ऐसे बिलनेंगे उल्टा उल्टा अब यह देखें हमने सीधी सलाई फूरी कंप्लेट कर लिए अब हम फिर से उल्टी साइड में आगे उल्टी साइड में देखें आके फिर उसी तरह से पहला फंदा उतार लेंगे धागांगे करेंगे 5 escuch और 6 यहां से में कलर करना है तो मैं this 7 घंद ओν से गटाओंगी तो इस धागे को ऐसे करूंगी और इसे यहलो से 7 घंद से गटा दूंगी यह देखे अब इसे सारे फंद फंद पूरा लास्ट तक इस तरह से मिलेंगी को थोड़ा टाइट कर देंगे और यह सबी फंदों को अब हम पूरा येलो से लास्ट तक बिन लेंगे ये दिखे इस तरह से अब यह देखें हमारी कलि बनके कंप्लीट हो गई इस तरह से अब हमें दूसरी कलि बनाना है तो दूसरी कलि बनने के लिए के लिए हम तार लिया धागा अगे अब अब इस फंदे धाग आगे नहीं करेंगे अब इस फंदे को हम ऐसे उतारेंगे और इसको खीच के टाइट करके और यह आगे के फंदे अब पूरे फंदे अब इसी तरह से ल्टा ल्टा बिन लेंगे और शीधी सलाई पूरी लास्ट तक हमें सारे फंदे यहां तक ल्टा बिनना है अब यह दिखें हमने सीधी सलाई पूरी कमप्लीड कर ले Supp recommends अब हम फिर से जोरी फंदा करेंगे अब हमारी एक कली पूरी इस तरह से और सारे फंदे फिर हम उल्टे उल्टे बिनेंगे और दो फंदा यहां पे छोड़ेंगे सेम उसी तरह से अब हमें रिपीट करना है जैसे हमने यह नीचे बनाये था यह दूसरी कली सेम उसी तरह से बनेगी इसी तरह से रिपीट करेंगे तो यहां पे हम दो-दो पूरी यहां नीचे तक बिनेगे एक फंदा चोड़ देंगे और उसके बाद में हम फिर ब्लू से भी बाकी चौदा फंदे ब्लू कलर से चोड़ेंगे इसी तरह से हम रिपीट करेंगे तो यह हमारा बहुत सुन्दत डॉर्मेट बन के तयार होगा, मैं आपको बना के दिखाते हूँ, देखे हमने यह इस तरह से, उसी तरह से रिपीट किया है, तो यह देखे हमारा कितना सुन्दत डॉर्मेट बन के तयार होगा है, यह लास्ट की कली है, यह मैं आपको बताना नहीं उसलिए इसको हम ब्लू से नहीं घटाएंगे, अगर ब्लू से घटा देंगे तो यहां पर हमारी डबल लाइन हो जाएगी, जो डॉड मेट की डिजाइन बिल्कुर डिस्टर्ब हो जाएगी, अब यह देखें, इसको हम किस तरह से करेंगे, अब यह आखरी है, तो आखरी को हम यहां जूदका यह करके हम सारह से इस तरह से, यह ब्लू वाले सारह सलbreaker यह जो से घटा कि पल डेंगे अ narrative, यह देखें इस तरह से आमें कि इस तरए से और यह देखे हैं इस तरह से देखिए हमारा यह इस तरह से इस तरह से कतना सुन्दर यह डॉर्मेट बन नविकती है जो डीजाइन हमारी बहुत खराब हो जाती है देखिए इस तरह से ही खुबसूरत सा डूर्मिट हमारा तयार हो गया आपको डूर्मिट अच्छा लगा कमेंट करिए और मुझे बताए कि आपको मेरा डूर्मिट कैसा लगा पसंद आए तो लाइक करिए सब्सक्राइब नमस्कार